सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर रश्मि सिंह और आज एक नया टॉपिक, उभरता हुआ topic, digital capabilities. Something new I got to know, so I want to share my new knowledge with you all. Okay, so let's start. जब हम digitalcapabilities की बात करेंगे तो हमको डिजिटल एज की बात करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि डिजिटल एज में ही digitalcapabilities की हमको ज़रूरत पड़ी और हम देखेंगे कि हम कितने डिजिटल केपेबल हैं या डिजिटली केपेबल होने के लिए हमको कौन से वो क्राइटेरिया हैं जिन पर हमको खरा उतरना है। सबसे पहली बात, हम एक कोलिंस डिक्शनरी की डेफिनेशन से ही शुरू करते हैं कि आप किसको कहेंगे कि डिजिटल एज है ना, डिजिटल युग। Present time in which many things are done by computer and large amounts of information are available because of computer technology. मतलब वो युग प्रेजेंट, प्रेजेंट टाइम मतलब ये चल रहा है वो समय जिसमें बहुत सारी चीजें कंप्यूटर से की जा रही हैं और बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमको कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की वजह से मिल गई है, तो यही युग डिजिटल युग है। फिर digital age also called the information age, यानी कि डिजिटल एज को इंफॉर्मेशन एज भी कहा जाता है, सूचना का युग है। क्यों सूचना का युग है? Is defined as the time period starting in the 1970s। ये 1970 से ही ये सूचना का युग शुरू हो गया है। With introduction of the personal computer, जैसे ही हमको पर्सनल कंप्यूटर मिल गया, हमारे पास पीसी हो गया, तो आप उससे कितनी भी इंफॉर्मेशन पा सकते हैं। इंफॉर्मेशन रिवोल्यूशन हो गया, सब कुछ आपको बहुत तुरंत मिल जा रहा है with the single click of your mouse. तो ये डिजिटल एज है। फिर क्या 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 नया कुछ डिजिटल एज में निकल के आया? Digital age has created many buzzwords. बहुत सारे ऐसे शब्द जो हम बार बार सुन रहे हैं, एकदम हर समय बोलचाल में, बातचीत में वो बार बार हमारे सामने आ रहे हैं। कौन से वो शब्द हैं? एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कहाँ कहाँ उसका इम्पैक्ट है हम जानते भी नहीं है। कितनी चीजें हम ऐसे ही अनकॉन्शियसली यूज करते हैं, पता नहीं रहता है, नॉन डेलिबरेटली, लेकिन वो एआई के प्रभुत्व में होती है। Then IoT, internet of things, अभी ये बहुत ज़्यादा नॉन टेक्निकल फील्ड्स में ये शब्द पॉपुलर नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी हो जाएगा, ये भी टेक्निकल फील्ड्स में तो है ही। Then big data, cloud computing, ये नए भारी भारी शब्द डिजिटल युग ने प्रचलित कर दिए। इसके पहले इनका कहीं कोई प्रादुर्भाव नहीं था। देन हम तो चूँकि being a teacher, being a teacher educator, हम तो सारा कुछ digitalcapabilities की बात टीचर्स के परिप्रेक्ष्य में करेंगे, है ना। तो टीचर्स के परिप्रेक्ष्य में करेंगे तो फिर हमको वही बात करनी पड़ेगी किसकी, Education 4.0 की, कि डिजिटल एज है इसलिए Education कौन सी एज में है, 4.0, क्योंकि Education 4.0 के एज में है इसलिए टीचर्स को डिजिटली केपेबल होना जरूरी है। ये एक क्रम है, जुड़ा हुआ है, इनके तार सबके आपस में जुड़े हुए हैं, कोई एक चीज अलग थलग नहीं है। हम्म, Education 4.0 मैं पिछले वीडियो में भी आपसे बात कर चुकी हूँ कि ये इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन 4.0 के समकक्ष शिक्षा ने जब आने की कोशिश की तो वो भी 4.0 की स्टेज में पहुँच गया।
Education 4.0 है क्या? It is response of educational system which is in consonance the industrial revolution 4.0 कि पिछले वीडियो में बात की जा चुकी है, इसलिए दोहराऊँगी नहीं वो बात। फिर it is new teaching learning of digital age ये डिजिटल युग का शिक्षण है तो शिक्षा के चार दशमलव शून्य में चलेगा। Then so that students will have better employability and better preparation for future. क्या करें हम? अगर हम Education को 4.0 तक नहीं ले जाएँ या हम अपनी टीचिंग लर्निंग स्ट्रेटजी को Education 4.0 के हिसाब से नहीं मोल्ड करेंगे तो हम क्या जनरेट करेंगे? जो हमारा आउटकम होगा, जो हमको मिलेंगे, कौन? ग्रेजुएट्स, जो हमारे स्टूडेंट्स, जो हमारा प्रोडक्शन आएगा, वो किसी काम का नहीं होगा। वो इस एज के लिए तैयार ही नहीं है तो फिर उनको कहाँ जॉब मिलेगी, कहाँ हम उनको केटर करेंगे? हम्म तो it demands for digital capabilities, यानी कि ये जो एक नया उत्पन्न हो गई है, ये जो गैप उत्पन्न हो गया है, उसको फुलफिल करने के लिए हमको डिजिटल युग में अपनी योग्यता साबित करनी होगी। कैसे करें साबित? Digital Capabilities, देखिए ये आप जैसे ही गूगल करेंगे digitalcapabilities को, ये जो फ्रेमवर्क है वो सबसे ज्यादा पॉपुलर है। ये आपको फ्रेमवर्क मिलेंगे, पर ये जो जिस्क द्वारा दिया गया है, जिस्क क्या है? जॉइंट इंफॉर्मेशन सिस्टम कमेटी है, यूके बेस्ड। इसने हमको छह Capabilities बताई हैं कि अगर हम इन छह पैमानों पर खरे उतरते हैं तो हम कह सकते हैं कि हम डिजिटली केपेबल हैं। और ये देखिए बहुत बहुत मतलब गहरे हैं, डेप्थ है इनमें। ये नहीं कि बस सरफेस लेवल पे हमको सर्फिंग आती है और हम कुछ सर्च कर लेते हैं तो हम डिजिटली केपेबल हैं। क्या क्या है देखिए, आईसीटी प्रोफिशिएंसी एंड प्रोडक्टिविटी तो होगा ही, इसके बिना तो काम चलना ही नहीं। कहाँ गया ये? ओ सॉरी, ये ये रहा आपका आईसीटी प्रोफिशिएंसी एंड प्रोडक्टिविटी। फिर digit ICT proficiency and productivity समझ रहे हैं ना कि हम आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन एंड कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में कितने प्रोफिशिएंट हैं और क्या कुछ प्रोड्यूस कर सकते हैं। Then digital learning and development, मतलब हम क्या डिजिटली सीख पा रहे हैं, डिजिटल पैमाने खरे उतर पा रहे हैं, डिजिटल युग में कुछ सीख पा रहे हैं या कुछ विकसित कर पा रहे हैं डिजिटली, सब कुछ डिजिटली है। Then digital creation, क्या आप कोई ई कंटेंट बना पा रहे हैं, क्या आपने कोई आर्टिफैक्ट बनाया है, कोई मॉड्यूल बनाया है, क्या आप समस्याओं को डिजिटली सॉल्व कर सकते हैं, या आपने कोई डिजिटल इनोवेशन किया है या डिजिटल इनोवेशन के पार्ट हैं या डिजिटल इनोवेशन को एटलीस्ट समझते हैं। फिर कोलैबोरेशन, कम्युनिकेशन एंड पार्टिसिपेशन, ये सब कुछ होगा, लेकिन कैसे? डिजिटल, यानी कि आप डिजिटली कोलैबोरेट कर सकते हैं, मतलब किसी कोई फाइल किसी ने भेजी और आप उसको यहाँ से आपने एडिट किया और फिर आपने उसको भेज दिया और फिर उसने एडिट किया, इसको क्या बोलते हैं, गूगल डॉक वगैरह पे जो हो जाता है। हम्म फिर कम्युनिकेशन करना, मेल, ईमेलिंग, ये तो बहुत ही बहुत ही पुराना है, मतलब बहुत ही प्रिमिटिव है, लेकिन फिर भी और भी कितने तरीके हैं जिनसे आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। सोशल मीडिया हो गया आपका, पार्टिसिपेशन कितना है आपका, blog, Twitter, Instagram and all, है ना।
डिजिटल आइडेंटिटी, ये देखिए ये शब्द मुझे थोड़ा सा अपील करता है डिजिटल आइडेंटिटी, और ऐसे कई शब्द हैं जो रोज आ रहे हैं और हमको नहीं पता। Digital teacher, digital learner, digital citizenship आ गया है अब तो। हम्म डिजिटल आइडेंटिटी क्या है कि हमारी जो आइडेंटिटी है वो तो है ही, अब हमारी एक डिजिटल आइडेंटिटी हो गई। जैसे बैंक में हमारा केवाईसी जो होता है, know your customer, then digital हमारा सिग्नेचर कहीं चल रहा है, कुछ भी हम एकदम डिजिटली कहते हैं ना कि आप जैसे ही कुछ सर्च करते हैं वैसे ही आप अपना डिजिटल फुटप्रिंट छोड़ देते हैं, है ना, अपने सिस्टम पे, आपकी सर्च हिस्ट्री से सब कुछ से सब कुछ पता चल जाता है आपके बारे में। And wellbeing, digital wellbeing, देखिए अभी तक हम लोग पिछले कुछ वीडियोस में पॉजिटिव साइकोलॉजी वेलबींग की बात कर रहे थे, अब डिजिटल वेलबींग आ गया। क्या है डिजिटल वेलबींग? हम कैसे वर्क लाइफ बैलेंस अपने डिजिटल युग में बना रहे हैं, मतलब क्या हम दिन भर लैपटॉप मोबाइल के साथ रहते हैं? अगर हम ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से हम अपनी सेहत को कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म इफेक्ट में फर्क डालेंगे, उसको बिगाड़ लेंगे। तो ये नहीं करना है, बैलेंस बना के चलना है ना, एडिक्शन नहीं होना चाहिए। Then information media and data literacy, क्या आप इंफॉर्मेशन को डील कर पाते हैं, आर्टिकुलेट कर पाते हैं, सर्च कर पाते हैं, एडिट कर पाते हैं डिजिटली, मीडिया का यूसेज कर पाते हैं, या डेटा का यूसेज कर पाते हैं डिजिटली, जैसे स्प्रेडशीट पे काम कर पाते हैं, एक्सेल पे काम कर पाते हैं, इस तरीके की चीजें। तो इतनी इतने पैमानों पर अगर हम खरे उतरते हैं, अब वो बात दूसरी है कि हंड्रेड परसेंट तो कोई नहीं होगा, मतलब कितने परसेंट है, अबव एवरेज है, बिलो एवरेज है, या हमें कुछ भी नहीं आता है, या हमें बहुत कुछ आता है, तो हम डिजिटल कैपेबिलिटी का हम खुद अपना असेसमेंट कर सकते हैं कि इनमें से हम कहाँ स्टैंड करते हैं। Guidelines for developing digitally capable teaching excellence, क्या कुछ गाइडलाइन है, कैसे किया जाए, कैसे हम डिजिटली केपेबल बन सकते हैं, टीचर्स के परिप्रेक्ष्य में बात हो रही है। सबसे पहला हमको थंब रूल समझना है कि start with pedagogy every time, don't start with technology, है ना। टेक्नोलॉजी बार बार हम लोग पढ़ते हैं और ये जानते हैं और ये समझ चुके हैं कि टेक्नोलॉजी को अपना मास्टर मत बनाइए, पेडागॉजी को मास्टर बनाइए। अगर हम पेडागॉजी को मास्टर बनाकर चलेंगे तो क्या होगा कि हम टीचिंग लर्निंग हमारे सेंटर में आएगा और उसमें हम टेक्नोलॉजी को सिर्फ एक असिस्टेंस के रूप में लेंगे, सिर्फ एक फैसिलिटेटर के रूप में लेंगे, तो वो बेहतर होगा। इसीलिए तो इतने हमको वो मिल गए ना क्या मॉडल, जैसे टी पैक मॉडल की बात हो चुकी है। टी पैक मॉडल क्या है? Teaching, pedagogy and content knowledge. ये हमको बताता है कि कैसे पेडागॉजी और कंटेंट को टेक्नोलॉजी के संग इंटीग्रेट करना है, जो कि कोलर एंड मिश्रा का है। फिर हमको कम्युनिटी ऑफ इंक्वायरी मॉडल पता है, उसमें क्या होता है, social presence, teaching presence and cognitive presence. ये तीनों अगर प्रेजेंट होगा तभी हम कुछ अच्छा बेहतर टेक्नोलॉजी की सहायता से पढ़ा सकते हैं। तो हमेशा हमको पेडागॉजी को से शुरू करना है। Then recognise that content is the key. आपने बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी लगाया है, बहुत एनिमेशन आ रहा है, ये आ रहा है, वो जा रहा है, साउंड इफेक्ट है, सब कुछ है, और कंटेंट नहीं है तो अपील करेगा लर्नर को नहीं करेगा। Pedagogy then content then technology technology third number पे आएगी। पहले पेडागॉजी फिर कंटेंट फिर टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी सिर्फ़ ये कि हमको बहुत कुछ अच्छा आता है, हम बहुत कुछ बताना चाहते हैं, बस हम उसको कैसे थोड़ा और बेहतर तरीके से आप तक पहुँचा सकते हैं। हम्म बस ये नहीं कि पहुँचा दें और पहुँचाने लायक मैटर कुछ नहीं है तो वो काम नहीं करेगा। Then create a digital capability threshold for institutions ये भी हमको पता होना चाहिए कौन सी थ्रेशोल्ड लेवल है, कहाँ तक हमको एटलीस्ट पहुँचना ही पहुँचना है। मतलब आप डिजिटल केपेबल हैं, आपका स्टूडेंट डिजिटली केपेबल है, लेकिन अगर आपका इंस्टीट्यूशन में ये सब सुविधाएँ या इंफ्रास्ट्रक्चर एंड ऑल नहीं है तो फिर दोनों के डिजिटली केपेबल होने का कोई अर्थ नहीं है। Use communities of practice and peer support to share good practice हमको जो कुछ भी नया आए वो हमको शेयर करना चाहिए अपने पीयर ग्रुप में, अपने स्टूडेंट्स के संग। इतना ज़्यादा एक दूसरे से को लर्निंग होनी चाहिए को लर्नर का हमारे अंदर थीम होना चाहिए तो हम बेहतर कर सकते हैं। Then develop a counseling evidence informed rationale and ensure encouragement for innovation and managed risk taking. देखिए रिस्क तो लेना पड़ता है, लेकिन रिस्क जो है वो कैलकुलेटिव होना चाहिए मैनेजेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि ऐसा नुकसान हो जाए जिसकी हम भरपाई ना कर पाए। हम्म? और इनोवेशन की तरफ़ हमको ध्यान देना है। Then assessing digital capabilities क्या कोई असेसमेंट है, क्या कोई ऐसा टूल है जिससे हम अपनी digitalcapabilities को नाप सकते हैं, आकलन कर सकते हैं उसका? तो एक डिजिटल कैपेबिलिटी असेसमेंट का कुछ क्राइटेरिया मुझे मिला तो मैं आपके संग शेयर करना चाहती हूँ। डिजिटल कल्चर मतलब do you have a digital vision and culture in your business ये थोड़ा सा ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू से है। Then disruption radar मतलब how strong are your abilities to थोड़ा छोटा है sorry to search and scan your company's external environment. फिर डिजिटल टेक ड्राइवर हैं कि नहीं, डिजिटली टेक सिलेक्टिव हैं कि नहीं, फिर digitally tech adaptable, efficient learning network. बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो असेसमेंट में लाभ दे सकते हैं, हमको बता सकते हैं कि how much digitally capable we are and our institutions as well. Then digital competence wheel, देखिए एक ये आप नेट पे सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे ऐसे टूल्स मिल जाएँगे जिससे आप वो बहुत सारे आपसे क्वेश्चंस पूछेगा कि आप क्या करते हैं, अपना पासवर्ड कैसे बनाते हैं, आप अपना डेटा कैसे, क्या आप उसको वैसे ही छोड़ देते हैं या सिस्टम पे उसको हटा लेते हैं, या इस तरीके के क्वेश्चन, कितना मतलब वो चेक करेगा कि आप कितने डिजिटली कॉम्पिटेंट हैं। ऐसे आपको कई टूल मिल जाएँगे। तो इस तरीके का कुछ व्हील बनकर आता है कि हेल्थ में आप कितने कॉम्पिटेंट हैं, इंफॉर्मेशन कैसे सीख करते हैं आप, सर्चिंग इंफॉर्मेशन, क्रिटिकल इवेल्युएशन में आपका क्या हिसाब किताब है, सेल्फ सर्विस, पार्टिसिपेशन कितना आपका डिजिटल युग में, कोऑपरेट कैसे करते हैं, सोशल अवेयरनेस है कि नहीं आपके पास, ये सॉरी नीचे से मिस हो गया, digital exploration, programming, configuration, legal awareness है कि नहीं आपके पास, मतलब किसी आप क्राइम में तो नहीं फंस रहे हैं, किसी साइबर क्राइम में, कोई आप पहले प्लेगरिज्म तो नहीं करें, कोई फिशिंग मैल प्रैक्टिस तो नहीं है, फिर monitoring identity and protecting data and all. तो ये बहुत कुछ आप एक बार सर्च करिए, एक बार इस पर ढूंढिए, एक बार बैठिए, एक बार बात करिए, तो बहुत कुछ हमें नया पता चलता है कि बहुत आप अपना भी व्हील बना सकते हैं इसी तरह की कि how much digitally competent you are.
ठीक है, डिजिटल युग है, Education 4.0 है, आप डिजिटल नेटिव हैं, हम डिजिटल इमाइग्रेंट हैं, हमको डिजिटली केपेबल होना ही है। इतना आसान है? नहीं। क्या दिक्कतें हैं? एक्सटर्नली भी दिक्कतें हैं और इंटरनली भी दिक्कतें हैं। जो एक्सटर्नल चैलेंजेस है वो क्या है? एक्सेस। अभी भी सब तक पहुँच नहीं है सारे प्रोग्राम्स की, सारे सुविधाओं की, सारे सारे जितने प्रोग्राम्स चल रहे हैं सब अवेयरनेस नहीं है, एक्सेस नहीं है। जब वहाँ तक पहुँचेंगे नहीं तो कैसे सीखेंगे? Then अभी भी लैक ऑफ ट्रेनिंग है। जो ट्रेनिंग है भी वो चूँकि ऑनलाइन मोड में हो रही है तो वो कितना कारगर सिद्ध हो रही है, लोग कितना उसको ध्यान दे रहे हैं, वो सिर्फ सर्टिफिकेशन के लिए हो रहा है, क्या हो रहा है, ये सब ध्यान देने की बात है। Then support, कितना सपोर्ट है आपको, आप कोई प्रोग्राम अटेंड करना चाहते हैं, आपको इंस्टीट्यूशनल कितना सपोर्ट है, कितनी आपको लीव मिल जाती है। हम्म, अगर आप क्लास भी ले रहे हैं और आप कोई वर्कशॉप और एफडीपी भी अटेंड कर रहे हैं साइड बाय साइड, तो दोनों में से कोई भी काम बेहतर तरीके से नहीं होता है। तो कैसे, ये मैं टीचर पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूँ, स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये पॉइंट्स हो सकते हैं। Then internal challenges, मान लीजिए आप पर एक्सेस भी है, आपको ट्रेनिंग भी मिलती है, आपके पास सपोर्ट सिस्टम भी है, लेकिन अगर आपके पास कोई एटीट्यूड ही नहीं है, right attitude you are lacking कि आप डिजिटली केपेबल बनना चाहते हैं, आप में ये विश्वास ही नहीं है कि आप सीख सकते हैं, तो फिर वो ऊपर वाले एक्सटर्नल चैलेंजेस बेकार हो जाएँगे। कॉन्फिडेंस, आप में ये कॉन्फिडेंस नहीं है कि आप कर पाएँगे, आपको नहीं आता है तो आप सीख सकते हैं, सीखने से सब कुछ हासिल है, what ever and all, किसी भी एज में सीख सकते हैं। और रेजिस्टेंस, देखिए जब भी आप कोई नया काम करने जाते हैं, कोई नई चीज़ सीखते हैं, तो अंदर से मतलब लगता है कि अरे छोड़ो, रहने दो, क्या करना है, नहीं इसके बिना भी काम चल जा रहा है। पर ये जो इससे आगे बढ़ना है, इसको ओवरकम करेंगे तभी आप नया कुछ सीख पाएँगे। अगर हम इन एक्सटर्नल चैलेंजेस को, इंटरनल चैलेंजेस को ओवरकम कर सकें तो विन विन सिचुएशन हो जाएगी, हम और आप डिजिटली केपेबल हो सकते हैं। सॉल्यूशंस क्या है? Utilize a variety of technology options. हमको हमेशा बैकअप में कुछ लेके चलना चाहिए कि अगर ये नहीं काम करेगा तो हम इससे काम चला लेंगे, ऐसा नहीं होगा तो हम वैसा कर लेंगे। सिर्फ एक टेक्नोलॉजी पे रिलाई नहीं करना चाहिए, because technology ना it can fail. Then consider new digital pedagogy. इतना कुछ डिजिटल पेडागॉजी में आ गया, इतनी नई बातें आ गई हैं, तो ज़रूर हमको उसमें से कुछ ना कुछ एप्लीकेशन मोड पर लाना होगा, कुछ ना कुछ अप्लाई करना होगा अपनी टीचिंग लर्निंग स्ट्रैटेजी में। Then use collaborative and socialization opportunities through social media. Social media इतना व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, अभी आ, कल परसों व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और ट्विटर नहीं, फेसबुक, ये तीनों काम नहीं कर रहे थे। ओ my God, हम्म, लग रहा था कि अब क्या होगा, मतलब एकदम मुश्किल हो गई चार छः आठ घंटे में, है ना। तो हम इतना सोशल मीडिया पे निर्भर हैं, तो हम इससे कोलैबोरेशन और सोशलाइजेशन सीख सकते हैं और सीखते भी हैं। Then maintain digital identity, हमको और आपको अब अपनी कोई ना कोई डिजिटल आइडेंटिटी बनानी होगी, बिना डिजिटल आइडेंटिटी के काम नहीं चलने वाला है डिजिटल एज में। देन मैनेज डिजिटल डिस्ट्रैक्शंस, जैसे ही आप ऑनलाइन जाते हैं फेसबुक का मैसेज आपको दिखाई देता है, व्हाट्सएप का मैसेज दिखाई देता है, टेलीग्राम का मैसेज आपको दिखाई देता है, तो आप काम करने बैठे हैं उसमें कंसंट्रेशन कैसे लगे? फिर आप उस पर चले जाते हैं तो फिर वहाँ चैटिंग होने लगती है, फिर कहीं और चले जाते हैं, मतलब इतने डिस्ट्रैक्शन हैं आप जैसे ही ऑनलाइन होते हैं तो कि आप उनको म्यूट करके रखें क्या, फिर आपको लगता है कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए, तो ये सब तो मैनेज करना पड़ेगा आपको, डिजिटल डिस्ट्रैक्शंस मैनेज करने ही होंगे ऑनलाइन वर्ल्ड में। And last but not the least, use authentic context for practice, है ना, कि हमको ये तो ध्यान देना ही है कि हम कोई मैल प्रैक्टिस ना करें, कोई मिस इन्फॉर्मेशन, मिस Education, कोई ए, कोई गलत हम साइट पर ना चले जाएँ, कुछ गड़बड़ी ना हो जाए, कुछ हमारा हैक ना हो जाए सिस्टम, ये सारी चीज़ें हमको ध्यान देनी होंगी इस डिजिटल वर्ल्ड में। हमको बहुत साइबर सेफ्टी, इसीलिए आजकल साइबर सेफ्टी, साइबर सिक्योरिटी ये कंसेप्ट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, स्पेशली फॉर फीमेल्स, है ना। तो ये सारी बातें हमको ध्यान देनी होंगी, तो हम और आप डिजिटली केपेबल हो सकते हैं, बन जाएँगे कोशिश करने से। और डिजिटली केपेबल होना बहुत ज़रूरी है, it is need of the hour, it is call of the hour, होना ही होना है। So thank you all, be digitally capable. Okay, so it is all from my side.